Welcome to Shukla study point. आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Shukla study point में। मैं शिवम शुक्ला आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत करता हूं। आप सभी लोगों के लगातार कमेंट आ रहे थे कि सर जी बीए third semester के Hindi gadya का पेपर सॉल्व करवा दीजिए, तो मैं आज के वीडियो के माध्यम से Hindi gadya का पेपर सॉल्व करवाऊंगा। और ये क्वेश्चन पेपर है आपका राजा महेंद्र प्रताप सिंह स्टेट यूनिवर्सिटी का। बीए third semester में Hindi gadya से प्रश्न आते हैं और ये पेपर आप देखिए अभी पूछा गया है, कल का ही पेपर है 2023-24 में, यानी कि अभी परीक्षा जो हो रही है राजा महेंद्र प्रताप सिंह की, उसी का ये पेपर है। तो आप इन प्रश्नों को जो पूछा गए हैं इनको तैयार कर लीजिएगा। आप अगर किसी दूसरे विश्वविद्यालय से हैं और आपकी परीक्षा ऑब्जेक्टिव होती है तो सेम यही प्रश्न आने वाले हैं। आप जो है इन सभी को अगर तैयार कर लेंगे निश्चित तौर पर एक भी प्रश्न आप छोड़ करके नहीं आओगे। और ऑब्जेक्टिव वाला मॉडल पेपर भी 2023 वाला मैंने दिया है, कई मॉडल पेपर हैं तो उनको आप देख लीजिएगा, वहाँ से बहुत सारे प्रश्न आने वाले हैं, ठीक है। बाकी लिखित मॉडल पेपर भी मैं दे दूंगा और महासंग्राम वीडियो दे दूंगा, ठीक है। चलिए, अगर आप में से Hindi का कोर्स कोई लेना चाहता है तो Hindi का कोर्स भी ले सकता है 3rd semester के लिए। उसमें पीडीएफ नोट्स वगैरह आपको मिल जाएंगे, बहुत सारे पीडीएफ नोट्स हैं Hindi gadya के, तो अगर आपको कोर्स लेना है तो आप ले सकते हो, ठीक है। मात्र और मात्र हंड्रेड रुपये उसकी प्राइस है। उसमें आपको संपूर्ण सिलेबस को विस्तार से आपको उसमें कोर्स और वीडियोस दोनों मिल जाएंगे, आप आसानी से देख लीजिएगा, ठीक है। और उसके लिए आपको करना क्या होगा, हमारा नंबर है इक्यानबे इकसठ तिरानबे साठ बासठ, इसी पर आप लोगों को व्हाट्सअप करना है। और जैसे ही आप व्हाट्सअप करेंगे आपके पास इस क्यू आर स्कैनर सेंड मैं करूँगा, मतलब कि उसी पर क्यू आर कोड पर आपको मात्र हंड्रेड रुपये पे करवा करके उसका स्क्रीनशॉट हमारे पास सेंड कर देना होगा। आपको उसके बाद में ऐड कर दिया जाएगा ग्रुप से, और उस ग्रुप में आप आगे चल करके 4th semester, fifth semester और सिक्स सेमेस्टर की भी तैयारी कर पाएंगे, ठीक है। और अभी अगर आप जुड़ जाते तो बहुत मतलब कि तीन सेमेस्टर अभी आपके और बचे उनसे उनकी तैयारी आपकी बेहतर हो पाएगी। और इसी प्रकार से आपकी जो यूनिवर्सिटी के क्वेश्चन पेपर होंगे उनके बारे में भी मैं चर्चा करने का काम करता रहता हूं। तो आइए अब हम तीव्र गति से आगे बढ़ते हैं और भी चीज़ों को जानने का काम करते हैं। पहला प्रश्न है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल रचित Hindi कहानी का नाम बताएं। तो इनमें से देखिए इंदुमती किशोरीलाल गोस्वामी की रचना है, Hindi की पहली कहानी का दर्जा इसी को प्राप्त था। लेकिन एक कहानी है मतलब कि उसका नाम है एक टोकरी भर मिट्टी, माधवराव सप्रे जी की कहानी है। तो अब उसको प्रथम कहानी होने का गौरव प्राप्त है, चूँकि कई शोध के माध्यम से पता चला है। लेकिन इंदुमती किशोरीलाल गोस्वामी की पहली कहानी है, मतलब उन्हीं की कहानी है और पहली कहानी ही है Hindi साहित्य की भी, इस पर आचार्य रामचंद्र शुक्ल मोहर लगाते हैं। प्लेग की चुड़ैल जो रचना है यह है लाला मतलब कि भगवान दास की रचना है। प्लेग की चुड़ैल ग्यारह वर्ष का स्वयं आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी की ही रचना है और धुलाई वाली बंग महिला की रचना है, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, आचार्य रामचंद्र शुक्ल की रचना कौन सी है? ग्यारह वर्ष का समय आचार्य रामचंद्र शुक्ल की पहली कहानी है। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा।
दूसरा प्रश्न आपसे पूछा गया था, तीस बरस का साथी किसका संस्मरण है? और आप देखेंगे जितने भी प्रश्न पूछे गए हैं सबके सब हमारे द्वारा बताए गए मॉडल पेपर से ही आए हुए हैं। महासंग्राम वीडियो जो Hindi का मैंने दिया था वहीं से सारे के सारे प्रश्न आपके पूछ लिए गए हैं, तो बिल्कुल आपको चिंता करने की आपको आवश्यकता नहीं थी। तीस बरस का साथी किसका संस्मरण है भैया? तो ये संस्मरण है तीस बरस का साथी किसका, राम आ, किसका है भाई? फटाफट से आप बताएंगे। रामविलास शर्मा जी का है, ठीक है, रामविलास शर्मा जी का है तीस बरस का साथी, और प्रकाशन हुआ था 1962 में, उन्नीस सौ बासठ में इस रचना का प्रकाशन होता है। आगे देखिए फटाफट से आप देखेंगे अगला प्रश्न है, कलम का सिपाही किसकी जीवनी है? कलम का सिपाही जो जीवनी है वो है अमृत राय की, ठीक है, सॉरी वो है जीवनी, मतलब कलम का सिपाही जो जीवनी है वो है प्रेमचंद जी की, लेकिन प्रेमचंद जी के पुत्र थे अमृत राय, ठीक है। तो अमृत राय ने इस जीवनी को लिखा था। जीवनी होती है किसी दूसरे के बारे में जब आप लिखते हैं, किसी दूसरे की आत्मकथा लिखते हैं तो उसको जीवनी कहते हैं, लेकिन जब आप अपने बारे में ही लिखते हैं, खुद ही लिखते हैं, तो उसको आत्मकथा कहते हैं। ध्यान रखिएगा इस बात को। तो मुंशी प्रेमचंद के जीवन के बारे में उनके पुत्र अमृत राय ने लिखा था 1962 में, इसका भी प्रकाशन होता है उन्नीस सौ बासठ में, ये बात ध्यान रखेंगे। ओके, आगे देखिएगा चौथा प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, ऋण जल धन जल का भावार्थ क्या है? भावार्थ आपसे पूछा जा रहा है। ऋण जल और धन जल का भावार्थ होता है सूखा और बाढ़। देखिए ऋण जल मतलब कि जल की कमी यानी सूखा, ठीक है, धन जल मतलब जल की बढ़ोतरी यानी कि बाढ़। तो इसका भावार्थ क्या है? सूखा और बाढ़। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे देखिएगा अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। प्रश्न बड़ा ही ज़बरदस्त है, एक बार फटाफट से आप लोग वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। पांचवा प्रश्न है, भोला राम का जीव जो है ये किस विधा की रचना है? तो भोला राम का जीव ये हरिशंकर परसाई की एक व्यंग्यात्मक कहानी है, ठीक है। तो कहानी ऑप्शन में दिया नहीं गया है, वैसे तो एक व्यंग की रचना है, ठीक है। क्या है? एक व्यंग है, ओके, यानी कि इसमें व्यंग किया गया है। मैंने भोला राम का जीव कहानी पर चर्चा भी करी है, मैंने समझाया भी है। आगे देखिएगा अगला प्रश्न है, राहुल सांकृत्यायन के बचपन का क्या नाम था? इनके बचपन का नाम था केदारनाथ पांडे। और आपको बता दूं इनका जन्म जो हुआ था वो हुआ था 9 अप्रैल अठारह सौ तिरानबे को। पंडित राहुल सांकृत्यायन का घुमक्कड़ शास्त्र के लेखक हैं। अगला प्रश्न आप देखेंगे, अथातो घुमक्कड़ जिज्ञासा। अगला प्रश्न है, एक लेखक की डायरी ये किसकी रचना है? तो मुक्तिबोध की है एक लेखक की डायरी। ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, गजानन माधव मुक्तिबोध उनका पूरा नाम है। आठवां क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। प्रश्न है, साहित्य में नरक की सिर्फ कल्पना है, हमारे लिए बरसात के दिन किसी नारकीय जीवन से कम ना थे, उपर्युक्त पंक्ति पंक्तियां किस रचना से उद्धृत हैं? तो ये एक प्रकार से एक रचना है जूठन, जो कि ओम प्रकाश वाल्मीकि की रचना है। तो उसी जूठन एक आत्मकथा विधा की रचना है। ओम प्रकाश वाल्मीकि जो कि दलित विमर्श के अच्छे लेखक हैं, उन्हीं की आत्मकथा है, ठीक है, उन्हीं के जीवन के बारे में इसमें सारी चीज़ें हैं। तो वही ओम प्रकाश वाल्मीकि जी का ही ये वो है, ठीक है, आत्मकथा जूठन। Option number B correct answer होगा। आगे देखिएगा नौवां प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। नौ नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से प्रसिद्ध व्यंग्यकार कौन है? हरिशंकर परसाई जी बड़े जबरदस्त व्यंग्यकार हैं। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे देखिएगा अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है।
अगला प्रश्न है, अशोक के फूल किस विधा की रचना है? अशोक के फूल किस विधा की रचना है भैया? अशोक के फूल निबंध है, किसकी रचना है? हजारी प्रसाद द्विवेदी जी की रचना है, ध्यान रखेंगे इस बात को। आगे देखिएगा, अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर पूछा गया था, निम्नलिखित में से कौन सा निबंध विद्यानिवास मिश्रा जी का है? देखिए, आचरण की सभ्यता और शिक्षा का उद्देश्य, आचरण की सभ्यता और शिक्षा का उद्देश्य। देखिए, शिक्षा का उद्देश्य तो संपूर्णानंद का है, आचरण की सभ्यता जो है ये सरदार पूर्ण सिंह जी का है। इसके अलावा आपका तुम चंदन हम पानी विद्यानिवास मिश्रा जी का है। मजदूरी और प्रेम ये भी सरदार पूर्ण सिंह का, तो सरदार पूर्ण सिंह का आचरण की सभ्यता और मजदूरी और प्रेम ये सरदार पूर्ण सिंह के निबंध हैं। किसके हैं? सरदार पूर्ण सिंह, क्लियर। और तुम चंदन हम पानी विद्यानिवास मिश्रा, शिक्षा का उद्देश्य के लेखक हैं संपूर्णानंद जी, ठीक है। तो इसका प्रश्न क्या पूछा गया था, विद्यानिवास मिश्रा जी का कौन सा है? तो प्रभु जी तुम चंदन हम पानी, ये एक निबंध है, आपके पाठ्यक्रम में संकलित भी है। ओके, आगे बढ़ते हैं और भी चीज़ों को जानने का प्रयास करते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, बारह नंबर प्रश्न है, फटाफट से देखेंगे। सच्चे मित्र में कौन सा गुण होना चाहिए? सच्चे मित्र में सच्चा मित्र जो है आपका पथ प्रदर्शक होना चाहिए। ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर होगा। आगे देखिएगा, अगला प्रश्न है, आह कितनी कठोरता है मनुष्य के हृदय में, देवता को हटाकर राक्षस कहाँ से घुस आता है, किस पात्र का कथन है? तो ये कथन जो है, ये कथन किस पात्र का भैया? ये कथन है आपका ध्रुव स्वामिनी का। ध्रुव स्वामिनी नाटक जयशंकर प्रसाद का एक नाटक है, आपके पाठ्यक्रम में संकलित है। तो इसी नाटक में ध्रुव स्वामिनी नाटक की नायिका है और उसी का एक कथन है। ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर होगा। आगे देखिए, अगला प्रश्न है, बेटा क्या बिगाड़ के डर से ईमान की बात नहीं कहेंगे कहोगे? बेटा क्या बिगाड़ के डर से ईमान की बात नहीं कहोगे, किस पात्र का कथन है? तो ये बूढ़ी खाला जो होती है, जो कि एक प्रकार से मौसी होती है, तो वो कहती है। ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न है, और मुंशी प्रेमचंद की कहानी है पंच परमेश्वर, उसी कहानी की पात्र है बूढ़ी खाला, उसी के द्वारा ये कथन कहा जाता है। पंद्रह नंबर प्रश्न आपसे पूछा गया था, निम्नलिखित में से कौन सी रचना कहानी नहीं है? देखिए, पाजेब कहानी है, ठीक है, भाग्य मतलब पर्दा भी कहानी है, और भाग्यवती ये भी एक कहानी है, ठीक है। तो पर्दा कहानी आपके पाठ्यक्रम में संकलित है, पाजेब कहानी है, और भाग्यवती जो है ये कहानी आपके पाठ्यक्रम में संकलित नहीं। अच्छा, भाग्यवती कहानी है ही नहीं। प्रश्न क्या पूछा गया है? प्रश्न ये पूछा गया, अभी हम यहाँ पर बहुत सारे लोग क्या करते, अभी मैं भी थोड़ा सा इसमें क्या हो गया था, मतलब चौंक गया कि भाई कहानी कौन सी, तो मैं तीनों देख रहा था कि भाई सभी ऑप्शन में तो यही लग जाएगा तुरंत, लेकिन देखिए यहाँ पर नहीं लिखा हुआ है। यही मैं बार बार आपको समझाता हूँ कि जब कभी यहाँ पर नहीं लिखा हुआ मिलेगा तो भी आपको कैसे हल करना है उसको ध्यान रखेंगे, यानी तीव्र गति से आपको पेपर नहीं हल करना है, बहुत धीरे धीरे चलना है। तो कौन सी रचना कहानी नहीं है? पाजेब कहानी और पर्दा कहानी आपके पाठ्यक्रम में संकलित है, आप जानते ही हैं। पर्दा कहानी किसकी है? यशपाल की है। पाजेब कहानी किसकी है? पाजेब कहानी किसकी है बताएं फटाफट से, आप बताने का प्रयास करेंगे, जितने भी लोग देख रहे हैं फटाफट से आप बताएंगे पाजेब कहानी किसकी है भाई, बताइएगा।
पाजेब कहानी किसकी है और पर्दा कहानी किसकी है, बताएं। पर्दा कहानी के लेखक कौन है और पाजेब कहानी के लेखक कौन है, फटाफट से आप लोग बताने का प्रयास करेंगे। वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये, और आपकी परीक्षा के दृष्टि से ये क्वेश्चंस बहुत महत्वपूर्ण है। दीनदयाल उपाध्याय विश्वविद्यालय खास करके वहाँ पर ऑब्जेक्टिव परीक्षा होगी तो उसके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, ध्यान रखेंगे इस बात को। ओके, बताइएगा सभी लोग, बताइए भाई। आपके पाठ्यक्रम में ही संकलित है पर्दा कहानी, पाजेब कहानी, पंच परमेश्वर कहानी, इसके अलावा और तमाम प्रकार की कहानियाँ आपके पाठ्यक्रम में संकलित है। कुल मिलाकर के छः कहानी है। पंच परमेश्वर कहानी प्रेमचंद की है। पाजेब कहानी के लेखक कौन है भाई? बिल्कुल जैनेन्द्र कुमार हैं, ठीक है। अच्छा अभी बताओ पर्दा कहानी के लेखक कौन है? बिल्कुल यशपाल। पर्दा कहानी के लेखक कौन है? बिल्कुल यशपाल। पाजेब कहानी के लेखक कौन है? जैनेन्द्र कुमार, ठीक है। भाग्यवती ये एक उपन्यास है। भाग्यवती क्या है भाई? भाग्यवती उपन्यास है और पंडित श्रद्धाराम फिलौरी के द्वारा ये उपन्यास लिखा गया भाग्यवती 1877 में, ये बात भी ध्यान रखेंगे। आपके पाठ्यक्रम में तीसरी कसम कहानी संकलित है, फणीश्वरनाथ रेणु जी की है। गंगरीन कहानी है जिसका दूसरा नाम रोज है, अज्ञेय जी की कहानी है, आपके पाठ्यक्रम में संकलित है। पिता कहानी ज्ञान रंजन की है जो कि एक नई कहानी की दृष्टि से सामने आती है। तो तमाम प्रकार के प्रश्न आपसे पूछे गए हैं, तो आपके सिलेबस से ही पूछे गए हैं, ठीक है। तो आप आसानी से कर पाते हैं। तो यहाँ पर आप ऑप्शन क्या लगेगा? B option is right answer. आगे देखिएगा अगला प्रश्न है सोलह नंबर, रानी लक्ष्मीबाई के बचपन का क्या नाम था? तो इनके रानी लक्ष्मीबाई के बचपन का नाम था Manu, option number B correct answer होगा। ये देखिए सत्रह नंबर प्रश्न को लेकर के मेरे पास एक बच्चे ने कमेंट मतलब एसएमएस किया था व्हाट्सएप पर। देखिए ये प्रश्न थोड़ा सा क्या है कि ये मतलब थोड़ा सा फंसाने के लिए पूछ लिया गया बच्चों को। अब ये इसको देखें, इसको निकालना कैसे है आपको। पंडित मतलब पति गंगाधर राव जो हैं, ये पति किसके हैं? रानी लक्ष्मीबाई के पति गंगाधर राव जी, और इनकी दोनों की शादी होती है, उसके बाद में जो है मृत्यु हो जाती है पति गंगाधर राव की, उसके बाद में झांसी की रानी की भी मृत्यु हो जाती है। तो इसकी करेक्ट आंसर इसका होगा ऑप्शन नंबर बी, अट्ठारह वर्ष की थी जब इनके पति गंगाधर राव की मृत्यु हो गई थी। कैसे निकालेंगे? क्योंकि रानी लक्ष्मीबाई का देहांत कब हुआ था? अठारह सौ अट्ठावन, अठारह सौ अठारह सौ सत्तावन की क्रांति कर रही थी, उसके बाद में अठारह सौ अट्ठावन में इनकी मृत्यु होती है रानी लक्ष्मीबाई की अठारह सौ अट्ठावन में। और अठारह सौ तिरपन ईस्वी में मृत्यु किसकी होती है? अठारह सौ तिरपन ईस्वी में मृत्यु होती है गंगाधर राव की, ठीक है। यानी कि इनके पाँच साल के बाद में इनकी मृत्यु होती है। और आपने देखा होगा जब रानी लक्ष्मीबाई की मृत्यु होती है तो मात्र वो तेईस साल की थी, ठीक है। अब जब रानी लक्ष्मीबाई पहले जब तेईस साल की थी मरी थी, यानी उससे पाँच साल पहले वो कितने साल की रही होंगी? तो अट्ठारह साल की रही होंगी। और अट्ठारह साल की रही होंगी चूँकि पाँच साल पहले उनके पति का देहांत हुआ था, इसीलिए अट्ठारह साल का जब वो पति गंगाधर राव की मृत्यु हुई तो अट्ठारह साल की रही होंगी, ठीक है। तो ये option number B correct answer हो जाएगा इसका। ऐसे इसको निकालेंगे। यहाँ पर किसी बच्चे ने निकाला जिसने पेपर दिया था, कुछ निकाला बीस सत्रह इक्कीस को जोड़ करके इसे निकाला है, आगे देखिए अट्ठारह नंबर प्रश्न है, जूठन किस दलित साहित्यकार की आत्मकथा है? ओम प्रसाद वाल्मीकि की है। Option number C correct answer होगा। अगला प्रश्न है, भारतवर्ष उन्नत कैसे हो सकती है, किस विधा के अंतर्गत आती है? तो भारतवर्ष उन्नत कैसे हो सकती है, निबंध विधा की रचना है और ये भारतेंदु हरिश्चंद्र जी की रचना है। उन्नीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। बीस नंबर प्रश्न देखेंगे, उसने कहा था किसकी कहानी है? तो आपके पाठ्यक्रम में संकलित ही, मतलब आपके पाठ्यक्रम में संकलित कहानी नहीं है, लेकिन उसने कहा था कहानी है, ये किसकी कहानी भैया? ये कहानी है चंद्रधर शर्मा गुलेरी की। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। फ्लैशबैक में कहानी चलती है। आगे देखिएगा इक्कीस नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, Hindi में नाटक विधा की शुरुआत किस युग से मानी जाती है? तो Hindi में नाटक विधा की शुरुआत जो मानी जाती है वो भारतेंदु युग से मानी जाती है। Option number C correct answer होगा। अगला प्रश्न है बाईस नंबर, ओम ओम प्रकाश वाल्मीकि की आत्मकथा जूठन प्रकाशित कब हुई? तो ओम प्रकाश की जो वाल्मीकि है उनकी कथा मतलब आत्मकथा जो है जूठन, इसका प्रकाशन कब हुआ भैया? इसका प्रकाशन जो होता है वो होता है, पहला प्रकाशन तो होता है उन्नीस सौ सत्तानवे में, उसके बाद में इसका दूसरा खंड का प्रकाशन होता है दो हज़ार तेरह में। तो इसमें दो हज़ार तेरह दिया नहीं, इसका मतलब कि पूछा गया प्रथम खंड वाला, तो ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा। तेईस नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर पूछा गया है, भूख के सामने विरोध दम तोड़ देता है या कथन किस कृति से उद्धृत है? तो भूख के सामने विरोध दम तोड़ देता है, ये कथन किसका है? जूठन आत्मकथा का ही है। Option number A correct answer होगा। आगे देखिएगा अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, पर्दा कहानी के मुख्य पात्र का क्या नाम है? पर्दा कहानी के मुख्य पात्र का नाम है चौधरी पीर बकस और एक पात्र और है बाबर अली खां, लेकिन बाबर अली खां ऑप्शन में दिया नहीं है। Chaudhary Pir Bakas is right answer, option number C correct answer होगा। पच्चीस नंबर क्वेश्चन आप देखेंगे, ओम प्रकाश वाल्मीकि कृत जूठन किस विधा की कृति है? तो ओम प्रकाश वाल्मीकि के द्वारा रचित जो जूठन है वो आत्मकथा है। देखिए यही प्रश्न आप तो ये प्रश्न एक प्रश्न तो आपका वैसे बन जाता है, चूंकि यहाँ पर आप लोगों ने देखा होगा पूछा क्या गया है यहाँ पर, ओम प्रकाश वाल्मीकि की आत्मकथा जूठन जो है, ये देखिए आत्मकथा पहले यहाँ पर बता दिया गया है, तो वैसे आपका लग जाता है। यहाँ पर देखें आत्मकथा विधा की रचना है, डी ऑप्शन, ठीक है। तो ये कुछ प्रश्न ऐसे होते हैं जो डायरेक्ट आप ऐसे पता चल जाए। अब देखिए एक प्रश्न इससे पहले पूछा गया था कि भोला राम का जीव जो है किस विधा की रचना है। अब यहाँ पर डायरेक्ट व्यंग लिखा है पहले, तो पहले अगर आप पेपर पढ़ लेंगे तो चार पांच प्रश्न आपके वैसे कंप्लीट हो जाएंगे, ये मैं बता रहा हूँ। तो इसीलिए जब भी कोई पेपर देने जाए तो पहले एक बार पेपर पढ़ लें, ताकि आपको बहुत सारी जानकारी पेपर से ही मिल जाएगी। देखिए व्यंग भोला राम का जीव में कौन सा पात्र नहीं है। अब देखें इससे पहले प्रश्न क्या था कि भोला राम का जीव किस विधा की रचना है, तो आपने बताया था कि व्यंग विधा की रचना है, ठीक है, शुरुआत में ही। तो आप देखें छब्बीस नंबर प्रश्न पर आपसे क्या पूछ लिया गया कि व्यंग भोला राम का जीव, पहले ही बता दिया गया कि भाई ये व्यंग विधा की रचना है, तो ऐसे आपको पता चल जाएगा कि भाई ये किस विधा की रचना है, ठीक है। तो अच्छा इसको लिखा किसने है इस व्यंग को? हरिशंकर परसाई ने लिखा है, बिल्कुल हरिशंकर परसाई ने ही लिखा है व्यंग, ठीक है। ये भोला राम का जीव और वही व्यंगकार है Hindi में सबसे ज़बरदस्त।
तो आ, कौन सा पात्र इनमें नहीं? देखिए भोला राम है, चित्रगुप्त है, नारद भी हैं। चित्रगुप्त जो है वो जो यमराज के पास रहते हैं वो होते हैं। भोला राम का जीव जो है वो गुम हो गया है। नारद जी आते हैं भोला राम के जीव को ढूंढने। मैंने पूरा कहानी भी आपको समझाई है। इंद्र नहीं है इनमें, option number D correct answer होगा। सत्ताईस नंबर क्वेश्चन है, निबंध मित्रता में अच्छे मित्र की तुलना किससे की गई? तो औषधि से की गई है, option number A correct answer होगा। आगे देखिएगा अट्ठाईस नंबर प्रश्न है, अशोक के फूल निबंध कैसा है? तो अशोक का फूल निबंध जो है ललित निबंध है, option number C correct answer हो जाएगा, चूंकि आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी ललित निबंधकार हैं। उनतीस नंबर प्रश्न है, लक्ष्मी का स्वागत एकांकी के एकांकीकार कौन है? लक्ष्मी का स्वागत जो एकांकी है इसके लेखक है उपेंद्र नाथ अश्क, ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर हो जाएगा उनतीस का, ठीक है, D option is right answer. आगे देखिएगा अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, ध्रुव स्वामिनी नाटक में कौन नारी पात्र नहीं है? ध्रुव स्वामिनी, मंदाकिनी और कोमा, ये ध्रुव स्वामिनी, मंदाकिनी और कोमा ये ध्रुव स्वामिनी नाटक में नारी पात्र हैं, जबकि कार्नोलिया जो है ये नारी पात्र ध्रुव स्वामिनी नाटक की नहीं है। कार्नोलिया जो है वो चंद्रगुप्त नाटक की पात्र है, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर होगा। आगे देखिएगा चंद्रगुप्त नाटक भी इन्हीं का है, जयशंकर प्रसाद का, और ध्रुव स्वामिनी भी जयशंकर प्रसाद का है। इकतीस नंबर प्रश्न है, गैंग्रीन कहानी की नायिका का क्या नाम है? गैंग्रीन कहानी की नायिका का नाम है मालती और इसके पति का नाम है माहेश्वर, और इसी गैंग्रीन कहानी को रोज कहानी भी कहा जाता है, तो option number D correct answer होगा। अच्छा, मतलब किसने लिखा है? अज्ञेय की कहानी है। अगला प्रश्न है बत्तीस नंबर, ध्रुव स्वामिनी नाटक संबंधित है किससे? गुप्त सम्राट से रिलेटेड है, option number B correct answer होगा। आगे देखिएगा तैंतीस नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन नई कहानी की रचना है? देखिए नई कहानी की रचना की अगर बात की जाए, नई कहानी की रचना में पिता कहानी होती है। पिता कहानी के लेखक कौन है? ज्ञान रंजन जी हैं क्या या जैनेन्द्र कुमार? बताएं। पिता कहानी के लेखक मैंने पूछा था आपसे, पिता कहानी के लेखक हैं, बिल्कुल करेक्ट आंसर आप सभी का ज्ञान रंजन। पिता कहानी के लेखक ज्ञान रंजन। पर्दा कहानी के लेखक बताओ, पर्दा कहानी के लेखक बिल्कुल यशपाल हैं। तीसरी कसम उर्फ मारे गुलफाम किसने लिखा है? तीसरी कसम उर्फ मारे गुलफाम बिल्कुल फणीश्वरनाथ रेणु, बिल्कुल करेक्ट आंसर। पाजेब कहानी के लेखक, पाजेब कहानी के लेखक जैनेन्द्र कुमार, बिल्कुल करेक्ट आंसर है। तो ये भी ध्यान रखेंगे, आपसे प्रश्न पूछता रहता है। झांसी की रानी उपन्यास की कथा किस विद्रोह पर आधारित है? अठारह सत्तावन का विद्रोह, option number A correct answer होगा। आगे देखिएगा पैंतीस नंबर, वृंदावन लाल वर्मा द्वारा रचित उपन्यास है इनमें से, तो वृंदावन लाल वर्मा के द्वारा रचित उपन्यास इनमें से कोई नहीं, चूंकि उन्होंने अवंतीबाई, मंगल पांडे, चंद्रगुप्त नहीं लिखा, चंद्रगुप्त जयशंकर प्रसाद का ही रचना है, तो इसमें से लगा देंगे डी ऑप्शन, इनमें से कोई नहीं। अवंतीबाई उनके एक निबंध की या उपन्यास की पात्र जरूर रही हैं, लेकिन वो रचना नहीं है उनकी। आगे देखिएगा अगला प्रश्न है छत्तीस नंबर, यात्रा वृतांत घुमक्कड़ शास्त्र के लेखक कौन है? बिल्कुल राहुल सांकृत्यायन जी, पंडित Rahul Sankrityayan, option number D correct answer होगा। अगला प्रश्न है सैंतीस नंबर, भाव या मनोविकार संबंधी निबंधों के लेखक, भाव या मनोविकार संबंधी निबंधों के लेखक कौन है भाई? फटाफट से आप बताएंगे। भाव और मनोविकार संबंधी निबंधों के लेखक हैं Acharya Ramchandra Shukla ji, option number A correct answer हो जाएगा। सैंतीस का A option is right answer. आगे देखिएगा अड़तीस नंबर प्रश्न है, प्रश्न क्या है आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। Hindi साहित्य में कथा सम्राट मुंशी प्रेमचंद को कहा जाता है। कथा सम्राट मुंशी प्रेमचंद तीन सौ से अधिक कहानियाँ लिखी इन्होंने। Option number D correct answer हो जाएगा। दर्जनों उपन्यास लिख डाले इन्होंने। गोदान, गबन, ठीक है, करबला, रंगभूमि, कर्मभूमि। आगे देखिए उनतालीस नंबर प्रश्न है, Hindi की किस कहानी में सर्वप्रथम पूर्व दीप्ति यानी फ्लैशबैक शैली का प्रयोग किया गया है? उसने कहा था चंद्रधर शर्मा गुलेरी की कहानी है, फ्लैशबैक में चलती है। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न है, ईदगाह किसकी रचना है? ईदगाह जो कहानी है ये प्रेमचंद की रचना है। चालीस नंबर का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, प्रेमचंद की रचना है। Okay, C option is right answer. अगला प्रश्न है, परीक्षा गुरु उपन्यास का प्रकाशन वर्ष। तो परीक्षा गुरु ये Hindi का पहला उपन्यास है, ध्यान रखेंगे। Hindi का पहला उपन्यास है परीक्षा गुरु, क्लियर, ये बात ध्यान रखेंगे। 25 नवंबर अठारह सौ बयासी को ये प्रकाशित हुआ था। श्री लाला श्रीनिवास दास का उपन्यास है। ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर हो जाएगा, अठारह सौ बयासी इज राइट आंसर, ठीक है। तो इकतालीस का डी करेक्ट आंसर होगा। आगे देखिएगा बयालीस नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। भारतेंदु हरिश्चंद्र द्वारा रचित नाटक कौन सा है? भारतेंदु हरिश्चंद्र के भारत दुर्दशा, अंधेर नगरी और सती प्रताप, ये तीनों नाटक जो हैं भारतेंदु हरिश्चंद्र के द्वारा ही लिखे गए हैं। ऑप्शन नंबर डी लगा देंगे, करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है तिरालीस नंबर, निम्नलिखित में से Hindi आलोचना के विकास में किसका महत्वपूर्ण योगदान है? तो Hindi आलोचना में सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण योगदान है आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का। आचार्य मतलब राम विलास शर्मा जी का तो है ही, लेकिन आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण योगदान है। तो option number B correct answer होगा। और उन्हीं के पद चिन्हों पर रामविलास शर्मा भी चलते हैं। सॉरी, राम कुमार वर्मा उतने ज़्यादा इंपॉर्टेंट, मतलब राम रा, आचार्य रामविलास शर्मा होता तो वो आचार्य रामचंद्र शुक्ल जैसे ही आलोचक हैं। आगे देखिएगा अगला प्रश्न चौवालीस नंबर, अर्धकथा अर्धकथा किसकी आत्मकथा है? अर्धकथा जो है ये बनारसी दास जैन की है। तो चौवालीस का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ए ऑप्शन। सोलह सौ चौदह ईस्वी में प्रकाशन हुआ था अर्धकथा की। आगे देखिएगा अगला प्रश्न है पैंतालीस नंबर प्रश्न है, रिपोर्ट के रिपोर्ट के कलात्मक और साहित्यिक रूप को ही रिपोर्ताज कहते हैं। रिपोर्ट की यह परिभाषा संबंधित है, तो ये परिभाषा Hindi साहित्य कोश के भाग वन में दी गई है। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, किस विधा में लेखक द्वारा प्रतिदिन का विवरण प्रस्तुत किया जाता है? तो डेली का डेली लिखा जाता है डायरी में। Option number B correct answer हो जाएगा। आगे देखिएगा अगला प्रश्न आपसे पूछा गया था अड़तालीस नंबर, सैंतालीस हो गया क्या? बिल्कुल अड़तालीस नहीं, सैंतालीस आपका नहीं हुआ, सैंतालीस में है पंच परमेश्वर कहानी के रचयिता, तो प्रेमचंद जी है पंच परमेश्वर कहानी के लेखक। Option number D correct answer होगा। प्रश्न है अगला कि जब व्यक्ति अपना जीवन वृत्त स्वयं लिखता है तो उस विधा को क्या कहते हैं? तो उसको बोलते हैं आत्मकथा। Option number A correct answer होगा। उनचास नंबर प्रश्न है, भारतेंदु युग के प्रमुख निबंधकार कौन है? बालकृष्ण भट्ट और प्रताप नारायण मिश्रा जी दोनों हैं। ऑप्शन नंबर सी लगा देंगे, ए और बी दोनों करेक्ट आंसर हो जाएगा। पचास नंबर प्रश्न, झांसी की रानी उपन्यास किसने लिखा? वृंदावन लाल वर्मा जी ने लिखा। Option number B correct answer होगा।
अगला क्वेश्चन आप देखेंगे, इक्यावन नंबर प्रश्न है, मैं केस मुंडन तभी करवाऊंगी जब हिंदुस्तान को स्वराज मिल जाएगा। ये कथन रानी लक्ष्मीबाई का ही था। Option number D correct answer हो जाएगा। अगला प्रश्न है बावन नंबर, एकांकी में कुल कितने अंक होते हैं? एकांकी में एक अंक हो सकते हैं। Option number D correct answer हो जाएगा। तिरपन नंबर प्रश्न आपसे पूछा गया था, झांसी की रानी किस प्रकृति का उपन्यास है? झांसी की रानी जो है उपन्या ऐतिहासिक उपन्यास है। Option number C correct answer हो जाएगा। चौवन नंबर प्रश्न, झांसी की रानी उपन्यास का प्रकाशन वर्ष 1946, मैंने बार बार आपको समझाया। Option number B correct answer हो जाएगा चौवन का। देखिए आगे देखिएगा, लगभग सभी पर मैं वीडियो बना चुका हूं और प्लेलिस्ट में आपको यूट्यूब पर ही सारी वीडियोस मिल जाएंगी, आप देख लीजिएगा। हर एक रचना पर वीडियो बनाई है मैंने। अगला प्रश्न, एक आध दो दस रचनाओं को, मतलब कि चार पांच रचनाएं जो रिपोर्ताज, डायरी, ये सब इनको छोड़ करके बाकी सब पर मैंने बना दिया है जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट थी। रिपोर्ताज शब्द किस भाषा का है? फ्रेंच भाषा का, यानी फ्रांसीसी भाषा का है। ये ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न छप्पन नंबर, अलगू चौधरी प्रेमचंद की किस कहानी का पात्र है? तो अलगू चौधरी जो है ये पंच परमेश्वर कहानी का पात्र है। Option number D correct answer हो जाएगा। आगे देखिएगा, पाजेब कहानी किसकी प्रसिद्ध कहानी है? तो आपके सिलेबस में ही संकलित है पाजेब कहानी, तो इतना तो सभी लोग जानते हो कि जैनेन्द्र कुमार की कहानी है। Option number A correct answer होगा। आगे की कहानी कौन सी है? आगे की कहानी आपके पाठ्यक्रम में गंगरीन शामिल है। यशपाल की कहानी कौन सी शामिल है भैया? यशपाल की पर्दा कहानी शामिल है। ज्ञान रंजन की पिता कहानी आपके पाठ्यक्रम में संकलित है, ठीक है। और जैनेन्द्र की कौन सी कहानी? पर्दा, सॉरी पाजेब, जैनेन्द्र की पर्दा कहानी तो उनकी है, यशपाल की। आगे देखिएगा अट्ठावन नंबर क्वेश्चन से, गैंग्रीन कहानी किस अन्य नाम से जानी जाती है? तो गैंग्रीन कहानी को रोज भी कहा जाता है। सच्चिदानंद हीरानंद वासन अज्ञ की कहानी है। Option number B correct answer हो जाएगा। माहेश्वर और मालती इसके पात्र हैं। अगला प्रश्न, जाहिल भीड़ ने घिरड़ा और शर्म से आंखें फेर ली, उस नग्नता की झलक से खान की कठोरता भी पिघल गई। उपयुक्त पंक्तियाँ किस कहानी से अवतरित हैं? तो ये है पर्दा कहानी का। ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर हो जाएगा। पर्दा के लेखक कौन है? यशपाल हैं, ठीक है। आगे देखिएगा, अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। अच्छा, पर्दा कहानी जो है ये कहाँ की कहानी है? तो ये पंजाब की कहानी है, जालंधर की। अगला प्रश्न साठ नंबर क्वेश्चन आप देखेंगे, इंदुमती कहानी के लेखक कौन है? बताइए, इंदुमती कहानी के लेखक कौन है भाई? साठ नंबर क्वेश्चन है इंदुमती कहानी के लेखक। इंदुमती कहानी के लेखक Kishori Lal Goswami ji. Option number D correct answer हो जाएगा। Hindi की प्रथम कहानी मानी जाती है, आ, लेकिन माधवराव सप्रे की कहानी एक टोकरी भर मिट्टी इस समय ज़्यादा फेमस है और वही मानी जाती है Hindi की प्रथम कहानी, चूँकि बहुत सारे विद्वानों ने उस पर मोहर लगा दी है। इकसठ नंबर क्वेश्चन से तीसरी कसम आ, कहानी में हीरामन द्वारा ली गई पहली कहानी, मतलब पहली कसम कौन सी थी? तो पहली कसम हीरामन जो खाता है वो पहली कसम खाता है कि चोरी का माल अब दोबारा जीवन में नहीं ला दूंगा। दूसरी कसम खाता है कि बांस अब नहीं ला, ला, ला देगा वो अपनी गाड़ी पर। और तीसरी कसम खाता है कि अब वो नौटंकी वाली महिला को कभी गाड़ी पर नहीं बैठाएगा। ये तीन कसम है और इसीलिए कहानी जो है लिखी गई। किसने लिखी कहानी? फणीश्वरनाथ रेणु ने लिखी है। आगे देखिएगा बासठ नंबर प्रश्न है, ज्ञान रंजन की प्रसिद्ध कहानी कौन सी है? ज्ञान रंजन की प्रसिद्ध कहानी कौन सी भैया? ज्ञान रंजन की इनमें से पिता कहानी जो है उन्हीं की। Option number A correct answer हो जाएगा। तो बासठ का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? A option is right answer. आगे देखिएगा तिरसठ नंबर क्वेश्चन से ध्रुव स्वामी नाटक के रचनाकार कौन है? ध्रुव स्वामी नाटक के रचनाकार कौन है भैया? जयशंकर प्रसाद जी हैं, option number B correct answer होगा। अगला प्रश्न है चौसठ नंबर, गोदान उपन्यास के लेखक कौन है? गोदान उपन्यास के लेखक हैं Premchand ji, option number B correct answer हो जाएगा, गोदान गबन। आगे देखिएगा अगला प्रश्न है, सौभाग्य और दुर्भाग्य मनुष्य की दुर्बलता के नाम है, ये ध्रुव स्वामिनी नाटक का कथन है, लेकिन किस पात्र ने कहा है? तो इसको कहा था किसने भैया? सकराज ने कहा था। इसको मैंने कई बार आपको बताया था। बिल्कुल option number A correct answer हो जाएगा। और पिछले वर्ष का क्वेश्चन पेपर देखेंगे, उसमें यही सब प्रश्न भी पूछे गए थे, तो उस प्रश्न को पत्र को भी मैंने सॉल्व करवाया था। तो आप प्लेलिस्ट 2023 वाली जो प्लेलिस्ट है उसमें जाएंगे, देखिएगा तो आपको सारी चीज़ें मिल जाएंगी। छियासठ नंबर प्रश्न, शिखर स्वामी किस नाटक का पात्र है भैया? शिखर स्वामी किस नाटक का पात्र है? शिखर स्वामी जो है वो ध्रुव स्वामी नाटक का पात्र है, ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे देखिएगा सड़सठ नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, विधान की स्याही का एक बिंदु गिरकर भाग्य लिपि पर कालिमा चढ़ा देता है, उपर्युक्त कथन का संबंध किस नाटक से बताएं। तो ये कथन जो है ये खास करके ध्रुव स्वामी नाटक में कहा गया है। सड़सठ नंबर का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? D option is right answer, ठीक है, D option is right answer. आगे देखिएगा अड़सठ नंबर प्रश्न है, पन्नाधाय किस एकांकी की केंद्रीय पात्र है? तो पन्नाधाय दीपदान की है, option number B correct answer हो जाएगा अड़सठ का। आगे देखिएगा अगला प्रश्न है उनहत्तर नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, लक्ष्मी का स्वागत एकांकी की कथावस्तु मूलतः किस राज्य से रिलेटेड है? तो लक्ष्मी का स्वागत, सॉरी एक मिनट एक मिनट, हाँ लक्ष्मी का स्वागत मैंने पर्दा को बता दिया था जालंधर पंजाब का, तो वो नहीं है जालंधर पंजाब का। ये लक्ष्मी का स्वागत जो है एकांकी, ये पंजाब के पंजाब का एक एरिया है जालंधर, उसी की ये घटना है लक्ष्मी का स्वागत कहानी, मतलब एकांकी जो है। और इस लक्ष्मी के स्वागत एकांकी पर मैंने पूरी चर्चा करी हुई है, यूट्यूब पर वीडियो देख लीजिएगा। अगला प्रश्न, भारतेंदु हरिश्चंद्र का प्रसिद्ध निबंध कौन सा है? भारतेंदु हरिश्चंद्र का निबंध है भारतवर्ष उन्नत कैसे हो सकती है। अशोक के फूल हजारी प्रसाद द्विवेदी का है, कुटज हजारी प्रसाद द्विवेदी का है, आचरण की सभ्यता सरदार पूर्ण सिंह की रचना है। तो इस तरीके से आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा इसका, भारतवर्ष उन्नत कैसे हो सकती है, सी ऑप्शन आपके पाठ्यक्रम में संकलित है। अगला प्रश्न है, हम लोग कच्ची मिट्टी के समान रहते हैं, यह कथन किस निबंध से लिया गया है? बढ़िया प्रश्न है ये। तो ये कथन लिया गया है मित्रता निबंध से, आचार्य रामचंद्र शुक्ल का निबंध है, उसी से लिया गया, option number A correct answer होगा। आगे देखिएगा अगला क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर बहत्तर नंबर प्रश्न है, हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का प्रमुख निबंध कौन सा है? अशोक का फूल उनका प्रसिद्ध निबंध है, option number B correct answer होगा। आगे देखिएगा तिरपन नंबर प्रश्न, तिरसठ तिहत्तर नंबर प्रश्न है, उत्तरा फाल्गुनी के आसपास निबंध के लेखक कौन है? फटाफट से आप बताएंगे। उत्तरा फाल्गुनी के आसपास निबंध के लेखक रामचंद्र शुक्ल, महावीर प्रसाद द्विवेदी, प्रेमचंद या कुबेरनाथ राय? फटाफट से आप बताएंगे। उत्तरा फाल्गुनी के आसपास ये रचना है कुबेरनाथ राय की, ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर हो जाएगा तिहत्तर का। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखेंगे चौहत्तर नंबर प्रश्न है, नरों में जो नरोत्तम होना चाहता है उसे स्वभावतः नारायणाभिमुख होना ही पड़ता है। उपयुक्त पंक्तियाँ किस निबंध से संबंधित है? मित्रता, तुम चंदन हम पानी, कुटज या उपयुक्त में से कोई नहीं, बताएं। ये प्रश्न थोड़ा सा बढ़िया प्रश्न है और ये प्रश्न शायद आप लोगों का गलत भी हो गया होगा, लेकिन अगर थोड़ा सा दिमाग लगाते तो आपका हो जाता। क्योंकि तुम चंदन हम पानी जो रचना है, ये तुम चंदन हम पानी ये जो रचना है, इसमें शुरुआत में कभी-कभी ये मैंने बोला तो होगा कि प्रभु जी तुम चंदन हम पानी, प्रभु जी तुम चंदन हम पानी। तो प्रभु जी की बात इसमें आई है, तुम चंदन हम पानी। अगर आपने कभी नहीं पढ़ा, हमारे वीडियो को केवल देखा सुना होगा, तो उसमें मैं कई बार प्रभु जी प्रभु जी तुम चंदन हम पानी बोला होगा। तो आप ऐसे लगा देते कि तुम चंदन हम पानी का ये कथन है, तो इसका option number B correct answer था, बिल्कुल सही है आप आप सभी का। और जिसका पेपर है उसका भी बहुत सारे प्रश्न सही हैं जिसने पेपर भेजा है। अगला प्रश्न है, गिल्लू महादेवी वर्मा द्वारा लिखित किस विधा की रचना है? तो गिल्लू किस विधा की रचना है भैया? तो गिल्लू जो है वो रेखा चित्र विधा की रचना है। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर हो जाएगा, सॉरी ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। रेखा चित्र विधा की रचना है गिल्लू। लेकिन गिल्लू जो है ये एक संस्मरण भी है। अगर यहाँ पर संस्मरण होता तो हम यहाँ पर संस्मरण ही रखते, ठीक है, ये बात ध्यान रखेंगे। वैसे आपके पाठ्यक्रम में जो संकलित है गिल्लू, ठीक है, आपके पाठ्यक्रम में गिल्लू है वो रेखा चित्र के रूप में ही संकलित है, इसीलिए यहाँ पर संस्मरण नहीं लिखा गया है, नहीं तो यहाँ पर संस्मरण ऑप्शन में होता, ठीक है। चूँकि रेखा चित्र के रूप में आपके पाठ्यक्रम में संकलित है गिल्लू, और संस्मरण कौन सा है? तीस बरस का साथी संस्मरण आपके पाठ्यक्रम में संकलित है रामविलास शर्मा का, ये बात ध्यान रखेंगे। तो आपके पाठ्यक्रम से ही रिलेटेड बहुत सारे प्रश्न पूछे गए थे। तो अगर आपका पाठ्यक्रम आपका आपने क्लियर कर लिया है कि भाई कौन सी कहानी, कौन सी रचना, कौन सा निबंध, कौन सा रिपोर्ताज, कौन सी डायरी, कौन सा उपन्यास, कौन सी आ, कहानी आपके पाठ्यक्रम में संकलित है, तो निश्चित तौर पर आपके पचास परसेंट प्रश्न तो वहीं से तैयार हो जाते हैं आपके सिलेबस से ही, ठीक है। तो Hindi में आपको Hindi gadya और Hindi काव्य में सीधा सीधा, और फिफ्थ सेमेस्टर में आप आएंगे तो भी वहाँ वहीं वहाँ पर भी ऐसे हाल है, ठीक है। तो सिलेबस से ही सारे प्रश्न आते हैं ऑब्जेक्टिव में, तो बहुत अच्छे तरीके से आप कर पाए हैं और निश्चित तौर पर आपका बढ़िया नंबर आएगा, ये मैं आशा करता हूँ, उम्मीद करता हूँ। और आप सभी लोग इसी प्रकार से पढ़ते रहें। तो ये सभी प्रश्न आप लोगों के हो गए होंगे। चलिए फिर मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद हमारे से जुड़ने के लिए। इसी प्रकार से अपना प्यार हमेशा बनाए रखेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का, ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद।